हेलो स्टूडेंट्स, आज हम B S C six M microbiology का एक topic screening for economically important culture के बारे में पढ़ने जा रहे हैं, जिसके पहले हम एक टॉपिक पढ़ चुके हैं कि what is fermenter, कि फर्मेंटर क्या होते हैं और इंडस्ट्रियल माइक्रोबायोलॉजी में इस फर्मेंटर इक्विपमेंट का क्या एप्लीकेशंस है। अब हम आज के टॉपिक में उसी फर्मेंटर से रिलेटेड बात करने वाले हैं कि screening for economically important culture, कि आपके द्वारा जब भी कोई फर्मेंटर यूनिट यूज़ किया जाता है जिसके लिए हमें किसी प्रोडक्ट के फॉर्मेशन के लिए किसी सिलेक्टेड ऑर्गेनिज्म की आवश्यकता होती है। चूँकि सिलेक्टेड हम इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि आप फर्मेंटेशन इंडस्ट्री में जो भी फर्मेंटेड फूड प्रोडक्ट बना रहे होते हैं, जिसके लिए हमें दो एसेंशियल चीज़ों की आवश्यकता होती है। पहला होता है आपका रॉ मटेरियल, मतलब ऐसा मटेरियल जिसका यूज़ करके आप फर्मेंटेड फूड प्रोडक्ट बनाने वाले हो। अब दूसरी बात होती है कि जो रॉ मटेरियल आपने लिया है वो तो एक आपका सबस्ट्रेट हो गया, लेकिन हम बायोकेमिकल यदि देखें तो सबस्ट्रेट की रिएक्शन हमेशा एंजाइम के साथ में की जाती है। जब तक कोई एंजाइम किसी सबस्ट्रेट के साथ या कोई सबस्ट्रेट किसी एंजाइम के साथ बाइंड नहीं होगा तब तक रिएक्शन नहीं होगी। अर्थात हमें फर्मेंटर में जब भी कोई फूड प्रोडक्ट बनाना हो तो रॉ मटेरियल के साथ में सिलेक्टेड एंजाइम को ऐड करना होता है। अब ये सिलेक्टेड एंजाइम आएगा कहाँ से? तो हम जो माइक्रोबायोलॉजी पढ़ते हैं तो माइक्रोबायोलॉजी में बेसिकली हम स्टडी करते हैं माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की, और इन्हीं स्टडी किए हुए ऑर्गेनिज्म से हमें ये पता चलता है कि कौन सा ऑर्गेनिज्म किस प्रजाति का है, ये किस तरह का एंजाइम प्रोड्यूस करता है, इसके द्वारा प्रोड्यूस किया गया एंजाइम किस पदार्थ के साथ में बाइंड करेगा और रिएक्शन के फलस्वरूप हमें किस तरह का पदार्थ देगा। ये सब हम पहले वाले पार्ट में पढ़ लेते हैं। जैसे इवोल्यूशन ऑफ माइक्रोबायोलॉजी की बात करें तो माइक्रो ऑर्गेनिज्म कहाँ से आए, किसने खोज की, कैसे उनके स्ट्रक्चर को देखा और उनके जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होते हैं, प्रोकैरियोटिक्स क्या होते हैं, यूकैरियोटिक सेल्स क्या होते हैं। अब इन स्टडी के आधार पर हमारे पास में बहुत बहुत ही सिलेक्टेड ऑर्गेनिज्म हमारे पास में है और जिनके बारे में हमें सारी जानकारी है। तो आज हम उसी सिलेक्टेड ऑर्गेनिज्म का यूज़ फर्मेंटर में करेंगे, तो जिसके लिए हम आपको बताएंगे कि कौन सा ऑर्गेनिज्म लिया जाएगा और किस तरह के फर्मेंटेशन में उसका यूज़ होगा। ठीक, तो आगे देखते हैं हम स्क्रीनिंग। हमारा टॉपिक ये है screening for economically important culture. तो ये जो कल्चर है, इसी कल्चर को हम ऑर्गेनिज्म बोलते हैं कि ऑर्गेनिज्म का कल्चर मतलब उसे किसी प्लेट के ऊपर किस तरह से हम प्राप्त कर सकते हैं, जिसके लिए हम देखते हैं स्क्रीनिंग।
The procedure of isolation, detection and separation of micro organism. ऐसा प्रोसीजर या ऐसी विधि जिसके माध्यम से किसी सिलेक्टेड ऑर्गेनिज्म को हम आइसोलेट कर सकते हैं, मतलब पृथक कर सकते हैं, उसका डिटेक्शन कर सकते हैं तथा उसे सेपरेट करके अलग रख सकते हैं। तो उसे हम सेपरेट करेंगे कहाँ से? तो interested from a mixed population by using highly selective procedure, it is called screening. आपको एक मिक्स्ड पॉपुलेशन में से उस ऑर्गेनिज्म को सिलेक्ट करके पृथक करना है। तो ये जो मिक्स पॉपुलेशन आपको मिलेगी कहाँ? तो इसके लिए आपको चाहिए पर्टिकुलर प्लेस जहाँ से आप इन ऑर्गेनिज्म को सेपरेट करने वाले हैं। क्योंकि हम बात करें हवा की, पानी की, सॉइल की, तो इन सभी में बहुत अधिक संख्या में ऑर्गेनिज्म प्रेजेंट होते हैं। तो ये लाखों करोड़ों की संख्या में होते हैं और मिक्स कल्चर में होते हैं। इसमें आपको बैक्टीरिया भी मिलेगा, फंजाई भी मिलेगी, माइकोप्लाज्मा भी मिलेगा, एल्गी भी मिलेगा, मतलब हर प्रजाति के ऑर्गेनिज्म आपको मिलेंगे। और एक नहीं, इनकी हजारों सेल्स आपको वहाँ मिलेगी। तो इन मिक्स्ड पॉपुलेशन में जो हजारों सेल्स है, उन हजारों सेल्स में से केवल एक सिलेक्टेड ऑर्गेनिज्म जो कि आपके फर्मेंटेशन में यूज़ होने वाला है, उसे आपको टेक्निक लगाकर उसे आइसोलेट करना है और उसका डिटेक्शन करना है कि हाँ, हमें यही ऑर्गेनिज्म चाहिए था। ये कंप्लीट प्रोसीजर आपकी कहलाती है स्क्रीनिंग। तो स्क्रीनिंग हम हमेशा करते हैं ऑर्गेनिज्म के आइसोलेशन और उनके डिटेक्शन के लिए, क्योंकि जब तक हमें ऑर्गेनिज्म मिलेगा नहीं और हम उसे स्पेसिफाई नहीं करेंगे तब तक हम इसका यूज़ आगे प्रोसीजर में नहीं कर सकते। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं हम कि ये जो स्क्रीनिंग है, आपने डेफिनेशन देखी अभी, तो इस डेफिनेशन के अंतर्गत हम ऑर्गेनिज्म का जो स्क्रीनिंग कर रहे होते हैं वो स्क्रीनिंग किस तरह से किया जाता है। तो सबसे पहले हमारे पास में स्क्रीनिंग किसका करना है, तो माइक्रो ऑर्गेनिज्म का। आप ऊपर देख पा रहे हैं स्लाइड में कि माइक्रो ऑर्गेनिज्म हमें लेना है, मतलब आइसोलेट करना है। तो हम उसे आइसोलेट करेंगे कहाँ से, तो वहाँ पे लिखा हमने सोर्सेस, कि अलग-अलग प्लेसेस या सोर्सेस या स्रोत जहाँ से हम ऑर्गेनिज्म का आइसोलेशन कर सकते हैं। तो सोर्सेस हमारे पास क्या-क्या हो सकते हैं, तो पहला सोर्स देखते हैं हम फूड। तो फूड में different types of food materials होते हैं, जैसे कि एग्जांपल के तौर पे हमने मिल्क और चीज़ का एग्जांपल लिया है। दूसरा देखते हैं हम इन्वायरमेंट। इन्वायरमेंट में बात करते हैं तो air, soil and water, it is environmental factor, तो यहाँ से भी हम ऑर्गेनिज्म को स्क्रीन कर सकते हैं। और अगला देखते हैं हम कंपोस्ट एंड अदर सोर्सेस। तो जैसे आपने वर्मी कंपोस्ट या आपके खेतों में जो खाद वगैरह होता है उसमें से भी हम ऑर्गेनिज्म को आइसोलेट कर सकते हैं। तो माइक्रो ऑर्गेनिज्म हो गया, उनके डिफरेंट डिफरेंट सोर्सेज की हमने बात कर ली। अब इन सोर्सेस में से ऑर्गेनिज्म को हम निकालेंगे कैसे, पृथक कैसे करेंगे, तो जिसके लिए हमें टेक्निक लगाना होता है स्क्रीनिंग। तो स्क्रीनिंग के माध्यम से हम ऑर्गेनिज्म को एक मिक्स पॉपुलेशन के रूप में किसी प्लेट के ऊपर ग्रोथ करा सकते हैं।
अब ऑर्गेनिज्म का आ, हमने ऑर्गेनिज्म को प्लेट के ऊपर ग्रो करा लिया है डिफरेंट डिफरेंट सोर्सेज से, मतलब सोर्सेज से आपको सैंपल लेना है, प्लेट के ऊपर इनोकुलेट करना है, इंक्यूबेट करना है। Next day after 24 hours आपको स्क्रीनिंग किए गए प्लेट के ऊपर different types of microbial cells या कॉलोनी के रूप में दिखाई देगी। अब उन जो मिक्स पॉपुलेशन में जो सेल्स है उन्हें हम primary स्क्रीन करेंगे और primary स्क्रीन से सेकेंडरी स्क्रीन करेंगे। तो ये primary स्क्रीनिंग, सेकेंडरी स्क्रीनिंग और ये जो स्क्रीनिंग का जो पार्ट है ये वास्तव में होता क्या है, तो इसको हम नेक्स्ट स्लाइड में देखते हैं कि primary स्क्रीनिंग और सेकेंडरी स्क्रीनिंग हम किस तरह से करते हैं। तो पहले हम ये देखें कि important things to be considered while screening. तो स्क्रीनिंग के लिए क्या इंपॉर्टेंट होता है, तो फर्स्ट पॉइंट होता है कि हम जिस ऑर्गेनिज्म को स्क्रीन करने वाले हैं, हमने स्क्रीनिंग तो आपको पहले बता दी कि स्क्रीनिंग करते क्यों है, क्योंकि इसेंशियल या यूजफुल ऑर्गेनिज्म का आइसोलेशन हमें करना होता है, जिसके लिए डिफरेंट डिफरेंट सोर्सेज से हम सैंपल लेते हैं और उसके माध्यम से हम स्क्रीनिंग करके ऑर्गेनिज्म का आइसोलेशन करते हैं। तो जिसमें हम पहला पॉइंट देखेंगे choice of source. Samples from screening is taken from soil, water, air, milk and compost. मतलब आपको जब स्क्रीनिंग करनी होती है जिसके लिए आपकी चॉइस कि आप किस सोर्स से उस ऑर्गेनिज्म का आइसोलेशन करते हैं, तो ये सोर्स आपको सिलेक्ट करना है। अब आप सिलेक्ट कैसे करोगे, तो सोर्स के सिलेक्शन के लिए सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि आप इंडस्ट्रियल माइक्रोबायोलॉजी के अंतर्गत कौन सा प्रोडक्ट बनाने वाले हैं, क्योंकि हमें जब पता रहेगा हम बना क्या रहे। जैसे उदाहरण के तौर पर यदि हम बात करते हैं कि हमें अल्कोहल का प्रोडक्शन करना है, तो आपके पास में मोटो है आपका कि हम अल्कोहल प्रोड्यूस करने वाले हैं, तो आपको ये भी पता होता है कि जब अल्कोहल का प्रोडक्शन किया जाता है तो जिसके लिए हमें ऐसे रॉ मटेरियल्स यूज़ करने होते हैं जिनमें शुगर कंटेंट प्रेजेंट हो। तो आप ग्रेप्स जूस, पाइनएप्पल जूस, गन्ने का जूस, महुआ, ऐसे अलग अलग पदार्थ आपके द्वारा यूज़ किए जाते हैं जिसमें शुगर कंटेंट प्रेजेंट होते हैं। दो बातें हो गई कि बनाना क्या था, अल्कोहल, उसके लिए रॉ मटेरियल क्या लिया कि ऐसा पदार्थ जिसमें शुगर कंटेंट प्रेजेंट हो। अब तीसरी बात आती है ऑर्गेनिज्म की। तो ये ऑर्गेनिज्म का सिलेक्शन डिपेंड करता है कि आप कौन सा पदार्थ बनाने वाले हो। तो अल्कोहल, अब आपको ये पता करना होता है कि अल्कोहल के लिए जो, जो पदार्थ लिया गया है जिसमें शुगर कंटेंट प्रेजेंट है, तो ऐसा कौन सा ऑर्गेनिज्म है जो उस शुगर को, उस रॉ मटेरियल में पाए जाने वाली शुगर को फर्मेंट करके अल्कोहल में कन्वर्ट करने की एबिलिटी रखता है, अर्थात फर्मेंटेशन कर सकता है।
तो उसका हमें पता करना होता है। तो वो ऑर्गेनिज्म होता है ईस्ट, फंजाई प्रजाति का ऑर्गेनिज्म होता है जो कि एनारोबिक होता है, जो एनारोबिक कंडीशन में फर्मेंटेशन की प्रोसेस कंप्लीट करता है, जिसके उत्पाद के स्वरूप में हमें एल्कोहल मिलता है और साथ ही सी ओ टू गैस रिलीज होती है। तो इस तरह से आपको पता करना है कि हमें क्या पदार्थ बनाना है जिसके लिए ऑर्गेनिज्म का आइसोलेशन करना है, तब आप डिसाइड कर पाओगे या चॉइस कर पाओगे, चूज़ कर पाओगे कि हमें किस सोर्स से सैंपल को आइसोलेट करना है, क्योंकि तभी आपको पता लगेगा कि कौन सा ऑर्गेनिज्म किस जगह पे पाया जाता है। ठीक, तो इस तरह से डिफरेंट सोर्सेस आप चूज़ कर सकते हैं। उसके बाद होता है चॉइस ऑफ सबस्ट्रेट। अब आपने उस ऑर्गेनिज्म का आइसोलेशन करने के लिए सोर्स का चॉइस कर लिया कि हम इस सोर्स से इस ऑर्गेनिज्म को आइसोलेट कर सकते हैं, लेकिन दूसरी बात ये डिपेंड करती है कि यदि आप उस ऑर्गेनिज्म को स्क्रीन कर रहे हो, आइसोलेट कर रहे हो, तो किसी ना किसी मीडिया की प्लेट के ऊपर उसे आप ग्रोथ कराओगे, सही। तो उस ऑर्गेनिज्म के बारे में आपको ये भी पता करना होगा कि जो ऑर्गेनिज्म आपके द्वारा सिलेक्ट किया गया जिसे आप आइसोलेट करने वाले हो, उस ऑर्गेनिज्म की न्यूट्रिशनल रिक्वायरमेंट क्या होती है, अर्थात उसे किस तरह का भोजन चाहिए होता है, किस तरह का एनवायरनमेंट चाहिए होता है, वाटर चाहिए कि नहीं, एयर चाहिए कि नहीं, कार्बन सोर्स चाहिए कि नहीं, नाइट्रोजन सोर्स। तो इन सभी सोर्सेज के बारे में आपको जानकारी लेनी है और वैसा ही मीडिया या वैसा फूड सप्लीमेंट आपको उस ऑर्गेनिज्म को एक मीडिया प्लेट की सहायता से प्रोवाइड करना है। अब उस मीडिया प्लेट में रखे गए न्यूट्रिएंट्स को जब वो ऑर्गेनिज्म खाएगा तो ऑब्वियसली उसकी बहुत अच्छी ग्रोथ होगी, जो कि आपको आफ्टर इंक्यूबेशन या आफ्टर 24 आवर्स आपको उस प्लेट के ऊपर दिखाई देगी। इस तरह से आपको सबस्ट्रेट का सिलेक्शन करना है, चूज़ करना है। उसके बाद आता है चॉइस ऑफ डिटेक्शन। अब आपने ऑर्गेनिज्म को सैंपल लिया, सैंपल को इनोकुलेट किया, इनोकुलेट करने के बाद आपको ग्रोथ भी दिखाई दी। अब ग्रोथ दिखने के बाद क्या वास्तव में जो ऑर्गेनिज्म आपको चाहिए था प्रोडक्शन के लिए या फर्मेंटेशन के लिए, क्या प्लेट में ग्रोथ कर रहा है वो ऑर्गेनिज्म वही ऑर्गेनिज्म है? तो जिसके लिए आपको proper isolation and detection of desire micro organism is important. मतलब जो आपको चाहिए था ऑर्गेनिज्म, उस ऑर्गेनिज्म का आपको आइसोलेशन एंड डिटेक्शन करना अत्यंत आवश्यक होता है, क्योंकि बिना डिटेक्शन के आप ये बिल्कुल भी नहीं बोल सकते कि ये ऑर्गेनिज्म वही सिलेक्टेड ऑर्गेनिज्म था जो हमें चाहिए था। तो आपको डिटेक्शन करना है कि प्रॉपर ऑर्गेनिज्म जो हमें चाहिए था वो ऑर्गेनिज्म मिला या नहीं। उसके बाद हम देखते हैं टाइप्स ऑफ स्क्रीनिंग। तो screening technique are classified into two major group. First one is a primary screening और second one is a secondary screening. तो primary स्क्रीनिंग, जैसा कि हमने बोला था आपको कि primary स्क्रीनिंग आप जब भी करते हैं तब आपके पास में डिफरेंट सोर्सेस होते हैं, भिन्न भिन्न सोर्सेस से आप सैंपल ले सकते हैं और उन सैंपल का इनोकुलेशन करके आप ऑर्गेनिज्म का आइसोलेशन कर सकते हैं। तो primary स्क्रीनिंग को हम देखते हैं कि primary स्क्रीनिंग अलग अलग हो सकती है क्योंकि सोर्सेज डिफरेंट है। चार्ट में आपको यहाँ चार पॉइंट दिख रहे हैं, लेकिन ये चार पॉइंट के अलावा भी इसमें बहुत अधिक पॉइंट्स होते हैं क्योंकि सोर्सेस आपके भिन्न भिन्न होते हैं, डिफरेंट होते हैं, जिससे आप आइसोलेट कर सकते हो। तो आ, कुछ मेजर सोर्सेस की बात करते हैं हम, या मेजर ऑर्गेनिज्म जिनका हम बहुतायत इंडस्ट्री में यूज़ करते हैं, जिसकी बात करेंगे organic acid producing micro organism. अगर आपको ऑर्गेनिक एसिड जैसे सिट्रिक एसिड या लैक्टिक एसिड है, जो कि हमारी बॉडी के लिए जो हमारा सिस्टम होता है, सिस्टम में जो पाचक तंत्र होता है उसके लिए बहुत ही इसेंशियल होता है ये सिट्रिक एसिड। तो सिट्रिक एसिड प्रोड्यूस करने वाले जो ऑर्गेनिज्म है उनको हम जब स्क्रीन करते हैं तो जिसके लिए हम जो मीडिया यूज़ करते हैं उसमें डाइस का यूज़ किया जाता है। दूसरी बात करते हैं हम एंटीबायोटिक प्रोड्यूसिंग माइक्रो ऑर्गेनिज्म। अब जैसे पेनिसिलिन या स्ट्रेप्टोमाइसिन ऑर्गेनिज्म है, ये एंटीबायोटिक प्रोड्यूसिंग माइक्रो ऑर्गेनिज्म है। तो ये जो ऑर्गेनिज्म है ये सॉइल से हम आइसोलेट करते हैं, तो जिसके लिए हम क्राउडेड प्लेट टेक्निक, ऐसी प्लेट टेक्निक जिसमें बहुत अधिक मात्रा में ऑर्गेनिज्म मिलते हैं उसका सिलेक्शन करते हैं, जिसकी सहायता से इसका हम आइसोलेशन करते हैं। अगला होता है extra cellular metabolic producing micro organism, जिसमें ऑक्सीनोग्राफी टेक्निक का हम यूज़ करते हैं। और अगला होता है एनरिचमेंट कल्चर टेक्निक, जिसके लिए डिफाइंड मीडिया का यूज़ करके हम इस टेक्निक को कंप्लीट करते हैं। अभी जो primary स्क्रीनिंग है, जब तक primary स्क्रीनिंग आपका कंप्लीट नहीं हो जाएगा आप सेकेंडरी स्क्रीनिंग पे नहीं जा सकते। तो हम ये जो चार पॉइंट देखे हमने primary स्क्रीनिंग के अंतर्गत, जिसमें हम एग्जाम्पल के तौर पर एंटीबायोटिक प्रोड्यूसिंग माइक्रो ऑर्गेनिज्म की स्क्रीनिंग के बारे में पढ़ते हैं। तो हम देखते हैं कि primary स्क्रीनिंग, जिसमें it's a process of detection and isolation of micro organism from interest. तो आपका जो इंटरेस्ट है, जिसमें इंटरेस्ट है, जिस सैंपल में इंटरेस्ट है, उस सैंपल से आप इस ऑर्गेनिज्म को आइसोलेट कर सकते हैं और डिटेक्शन कर सकते हैं। अगला, determine which micro organism are able to produce a compound. अब आपको डिटरमाइन करना है क्या ये ऑर्गेनिज्म जो आपके द्वारा primary स्क्रीनिंग से आप आइसोलेट कर रहे हो, क्या ये ऑर्गेनिज्म आपके द्वारा या आपको जो प्रोडक्ट या डिज़ायर्ड प्रोडक्ट चाहिए था, क्या आप वह बनाने में कैपेबल है। अगली बात करते हैं कि ये जो ऑर्गेनिज्म है ये कमर्शियल वैल्यू, मतलब इसके द्वारा जो पदार्थ बनाया जाएगा ये कमर्शियली आपके लिए कितना वैल्यूएबल है, ये भी आपको चेक करना होगा। और जो वैल्यूलेस ऑर्गेनिज्म है, जिनकी कोई वैल्यू नहीं है, जिनका कोई यूज़ नहीं, आप उसे उस प्लेट से बिल्कुल डिस्कार्ड कर सकते हैं। तो हम देखते हैं कि जो primary screening of antibiotic producing micro organism, तो पहला पॉइंट है crowded plate technique is use for screening of antibiotic producing micro organism. जब भी आप एंटीबायोटिक प्रोड्यूसिंग माइक्रो ऑर्गेनिज्म का आइसोलेट करना चाहते हैं तो आपको क्राउडेड प्लेट टेक्निक का यूज़ करना होगा।
Does not give information about the sensitivity of antibiotic towards other micro organism. अब आपको इसमें चेक करना है कि जो एंटीबायोटिक प्रोड्यूसिंग ऑर्गेनिज्म है इसमें एंटीबायोटिक के लिए सेंसिटिविटी कितनी है, ये आपको चेक करनी है। Dilution are, dilution are made and then produce, uh, then puring and spreading of soil sample that give 300 to 400 और मोर कॉलोनीज पर प्लेट। जब आप आइसोलेशन के लिए सैंपल को प्लेट के ऊपर इनोकुलेट करोगे और इंक्यूबेशन के बाद देखोगे तो पर प्लेट आपको 300 से 400 माइक्रोबियल कॉलोनी आपको दिखाई देगी। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं हम, colony showing antibiotic activity are indicate by zone of inhibition around the colony. अब आपको ये चेक करना होता है, जब ग्रोथ आपको दिखाई देगी तो आप ये देख पाओगे कि प्लेट में ऑर्गेनिज्म के द्वारा जो ग्रोथ की गई है उसमें सिलेक्टेड माइक्रो ऑर्गेनिज्म के चारों ओर एक राउंड आपको क्लियर जोन आपको दिखाई देगा। जिन ऑर्गेनिज्म के साइड में या अराउंड एक जोन आपको दिखेगा वो ऑर्गेनिज्म पक्का 100% एंटीबायोटिक प्रोड्यूसिंग ऑर्गेनिज्म होगा। ऐसा हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि इसमें जो जोन दिखाई देता है क्लियर जोन, वो जोन इसलिए मिलता है क्योंकि वो जो ऑर्गेनिज्म है अपनी बॉडी से कुछ केमिकल सब्सटेंस को सिक्रीट करता है और आजू-बाजू में फैला देता है। अब प्लेट के आजू-बाजू में जो ऑर्गेनिज्म है उस सबस्ट्रेट के कांटेक्ट में आते हैं तो उनकी डेथ हो जाती है, अर्थात उसके द्वारा जो निकाला गया पदार्थ है, सिंथेसिस किया गया पदार्थ है, जो अनदर ऑर्गेनिज्म के लिए बहुत ज़्यादा हार्मफुल होता है और वे मर जाते हैं। तो उससे हमें पता चलता है कि जिसके चारों ओर एक राउंड एक जोन बना हुआ है वो ऑर्गेनिज्म एंटीबायोटिक प्रोड्यूसिंग है। Such colonies are subcultured and purified by streak before making stock culture. अब हमें ये जो ऑर्गेनिज्म है उसका स्टॉक कल्चर बनाना, क्योंकि हमें पता चल गया एंटीबायोटिक प्रोड्यूसिंग ऑर्गेनिज्म जिसकी हमें ज़रूरत थी, तो स्टॉक कल्चर बनाने से पहले आपको उस ऑर्गेनिज्म को स्ट्रिक प्लेट के माध्यम से आपको उसे प्यूरिफाइड कर लेना होता है, then आप स्टॉक कल्चर बना सकते हो। The purified culture are then tested to find the microbial inhibition spectrum. अब आपके द्वारा जो प्यूरिफाइड किया गया जो ऑर्गेनिज्म है उस ऑर्गेनिज्म को आप चेक करोगे कि ये माइक्रोबियल इनिबिशन के लिए कितना इफेक्टिव है। आप इसमें देख पा रहे हैं कि पहले हमने एक प्लेट बनाई, प्लेट के ऊपर हमने एक जो सैंपल लिया था उस सैंपल को स्प्रेड कर दिया। स्प्रेड के बाद हमने उसे इंक्यूबेट किया, तो इंक्यूबेशन में आप देख पा रहे हैं डिफरेंट डिफरेंट कॉलोनीज हमको यहाँ पे दिखाई दे रही है। अब ये जो कॉलोनीज आ गई है, इस कॉलोनीज में थर्ड प्लेट में आप देख पा रहे हो कि कहीं कहीं पर एक क्लियर वाइट कलर का क्लियर जोन हमें दिखाई दे रहा है। जिन कॉलोनीज के आजू बाजू में क्लियर जोन है वे एंटीबायोटिक प्रोड्यूसिंग ऑर्गेनिज्म है जिसे हम आइसोलेट कर लेंगे।
अब देखते हैं हम primary स्क्रीनिंग के बाद कि सेकेंडरी स्क्रीन किस तरह का होता है, उसमें क्या इंपॉर्टेंट बातें हमें याद रखनी है। तो it's a systematic screening program in intended to isolate industry industrially important और यूजफुल माइक्रो ऑर्गेनिज्म। अब ये सेकेंडरी स्क्रीनिंग है, इंडस्ट्रियल लेवल पर यूज़ किए जाने वाले जो इंपॉर्टेंट माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं, जिनका बहुत अधिक यूज़ किया जाता है, जो ह्यूमन बीइंग के लिए यूज़फुल होते हैं, जो इकोनॉमिकली बेनिफिशियल होते हैं, उनके लिए हम सेकेंडरी स्क्रीनिंग का यूज़ करते हैं। तो उसमें क्या इंपॉर्टेंट बातें हैं वो हम देखते हैं कि it is useful in sorting of micro organism that have real commercial value. अब जो रियल कमर्शियल वैल्यू के जो ऑर्गेनिज्म होते हैं, जिनका हम सेकेंडरी स्क्रीनिंग के माध्यम से उन्हें स्ट्रिक करके सेपरेट कर सकते हैं। अर्थात कहने का मतलब ये है कि सेकेंडरी स्क्रीनिंग का यूज़ हम तब करते हैं जब primary स्क्रीनिंग में जब हमें सेलेक्टेड माइक्रो ऑर्गेनिज्म मिल जाते हैं, तो जिसे हम स्क्रीनिंग, सेकेंडरी स्क्रीनिंग या स्ट्रिक प्लेट के माध्यम से दूसरी अनदर प्लेट पर हम उसे स्ट्रिक करते हैं, उसकी ग्रोथ कराते हैं और उसके जो कंटेंट्स होते हैं कि भाई इसकी जेनेटिक स्टेबिलिटी क्या होगी, ये बायोकेमिकली कितना एक्टिव है, ये सारे कैरेक्टर्स का हम उनका पता लगाते हैं और उसे हम सिलेक्ट करके सेपरेट कर लगते कर लेते हैं। तो जिससे हमें ये पता चलता है कि primary स्क्रीनिंग में यदि हमें कोई वैल्यूएबल ऑर्गेनिज्म मिल जाता है तो उसे हमें स्टॉक करना है आगे, मतलब भविष्य में यूज़ करने के लिए यदि हम उसे स्टोर करके रखना चाहते हैं तो जिसके लिए हमें उसे उसका सेकेंडरी स्क्रीनिंग करना होता है। सेकेंडरी स्क्रीनिंग में उसके सारे मेटाबॉलिक कैरेक्टरिस्टिक्स का पता करना होता है और जब कैरेक्टरिस्टिक्स हमें पता हो जाए और वो सिलेक्टेड ऑर्गेनिज्म के साथ में मैच हो जाए, उसके बाद हम उसे प्यूरिफाइड कल्चर के रूप में, स्टॉक कल्चर के रूप में स्टॉक करते हैं और उसे फर्दर फ्यूचर में यूज़ करने के लिए हम क्रायो प्रिजर्वेशन टेक्निक के माध्यम से हम उसे स्टोर करके रख सकते हैं, ताकि फ्यूचर में जब भी हमें कभी इस तरह का कोई पदार्थ बनाना हो तो हमें फिर से उस ऑर्गेनिज्म का आइसोलेशन ना करना पड़े, हम उसे डायरेक्टली यूज़ करके प्रोडक्ट का फॉर्मेशन कर सकते हैं। Thank you.